तो सबसे पहले समझते हैं कि नरेशन होता क्या है। What is narration? Direct speech क्या होती है, Indirect Speech क्या होती है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा कि राम ने बोला कि मैं वहां पर किसी भी हालत में नहीं जाऊंगा। राम ने क्या बोला? मैं वहां पर किसी भी हालत में नहीं जाऊंगा। तो जैसा राम ने बोला था मैं वहां पर किसी भी हालत में नहीं जाऊंगा, आपने उसी बात को बिल्कुल same to same inverted commas के अंदर लिख दिया। जैसा राम ने बोला था आपने उसी बात को बिल्कुल same to same inverted commas के अंदर लिख दिया, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम direct speech बोलते हैं। Indirect Speech क्या होती है? Indirect Speech होती है जब आप इस direct speech में कुछ चेंजेस लगाते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने अब एक सेंटेंस लिखा, Ram said that he would not go there at any cost, कि वो किसी हालत में भी वहां पर नहीं जाएगा। अभी जो दूसरा वाला स्टेटमेंट है जो मैंने लिखा है ये हमारा Indirect Speech है, क्योंकि हमने देखो कुछ कुछ चेंजेस करे। मैंने हाई को आई को ही कर दिया, मैंने विल को वुड कर दिया, मैंने बीच में दैट लगा दिया। तो हम इस तरह के जब चेंजेस करते हैं तो हम उसको किस नाम से जानते हैं बेटा? हम उसको बोलते हैं indirect speech. What do we call it? We call it indirect speech. तो आज का ये जो सेशन है ये पूरी तरीके से डेडिकेटेड है कि direct speech में क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स होते हैं, Indirect Speech में क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स होते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट कैसे जाते हैं, इनडायरेक्ट से Direct कैसे जाते हैं, सारे तरह के सेंटेंसेस में कैसे नरेशन होता है, तो वो सारी की सारी चीजें हम आज के इस सेशन में सीखने वाले हैं। एक्साइटेड हैं सभी लोग? चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज हम जो जो सेंटेंसेस पढ़ने वाले हैं जिसमें हम नरेशन करने वाले हैं, तो बेसिकली ये पांच तरह के सेंटेंसेस हैं जिनमें हम नरेशन सीखेंगे। सबसे पहले होते हैं हमारे असर्टिव सेंटेंसेस। असर्टिव सेंटेंसेस होते हैं जो हमारी नॉर्मल स्टेटमेंट्स हैं। मैंने बोला मैं ये काम कर रही हूँ, मैं ये काम नहीं कर रही हूँ। मतलब इसके अंदर दो सेंटेंसेस हमारे आते हैं। एक आते हैं हमारे affirmative sentences. Affirmative means positive sentences. I am teaching, he is playing, she is dancing, she can dance. दूसरे सेंटेंसेस के अंदर जो आते हैं वो आते हैं हमारे नेगेटिव सेंटेंसेस। तो इनका आज हम नरेशन पढ़ने वाले हैं। दूसरे सेंटेंसेस होते हैं हमारे इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस, जिनका हम नरेशन पढ़ेंगे, जिनको हम क्वेश्चंस बोलते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंसेस भी मैं आपको बताऊंगी। इसके अंदर चार तरह के सेंटेंसेस आते हैं। किसी को आपने कोई ऑर्डर दिया, किसी से आपने कोई रिक्वेस्ट की, आपने किसी को कोई एडवाइस दिया, कोई सलाह दी, सजेशन दिया, और लास्ट आपने किसी को कोई प्रपोजल दिया, तो उस तरह के सेंटेंसेस में भी हम नरेशन पढ़ेंगे। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, किसी को आपने कोई ब्लेसिंग दी, कोई आशीर्वाद दिया, कोई कर्स दिया, वो वाले हम नरेशन पढ़ेंगे। और उसके बाद लास्ट में हम पढ़ेंगे वो सेंटेंसेस जिसमें आपने इमोशंस को डिस्प्ले किया with the help of words. Exclamatory sentences कौन से होते हैं? जिसमें आपने इमोशंस को शब्दों की हेल्प से बताया। तो ये सारे के सारे सेंटेंसेस हम आज के सेशन में पढ़ने वाले हैं। अभी इन सेंटेंसेस को डिटेल में भी बताऊंगी कि ये सेंटेंसेस क्या-क्या कहते हैं। अगली बात करते हैं, जब भी हम किसी direct speech को indirect speech में कन्वर्ट करते हैं तो बेसिकली कुछ चीजें होती हैं जो मुझे आनी चाहिए। सबसे पहली चीज, जब भी हम किसी direct speech को indirect speech में कन्वर्ट करते हैं तो स्ट्रक्चर चेंज होता है, फिर कनेक्टर ऐड होता है, फिर प्रोनाउन चेंज होता है, रिपोर्टेड वर्ब चेंज होती है, टेंस चेंज होता है, कुछ शब्द भी होते हैं वो चेंज होते हैं। तो बेसिकली ये छह चेंजेस हमें एक एक करके पढ़ने हैं सारे के सारे सेंटेंसेस में। तो direct to indirect speech जब कन्वर्ट होता है या indirect to direct speech जब कन्वर्ट होता है तो ये कुछ छह चेंजेस हैं जो मुझे पढ़ने ही पढ़ने हैं। समझ में आ रहा है सभी को? चलो सबसे पहले कुछ टर्मिनोलॉजी पढ़ते हैं, direct speech में किसको क्या बोलते हैं, indirect speech में किसको क्या बोलते हैं। तो यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ है, he said to me I will paint here. उसने मुझे बोला कि मैं यहाँ पे पेंट करूंगा। ध्यान से समझना बेटा, बहुत ध्यान से। ये जो ही है इसको बोलते हैं सब्जेक्ट। क्या बोलते हैं इसको बेटा? सब्जेक्ट। जिसने किसी बात को बोला वो हमारा सब्जेक्ट है। जिससे बोला गया, जिसको बोला गया वो हमारा क्या है? वो हमारा ऑब्जेक्ट है। जिसने बोला वो सब्जेक्ट, जिसको बोला गया वो ऑब्जेक्ट। जिस तरीके से बोला गया, ये जो सेड टू है ये हमारी क्या है? ये हमारी रिपोर्टिंग वर्ब है। ध्यान से, नाम बहुत अच्छे से लिखते हुए भी जाना, रिपोर्टिंग वर्ब है। जिस तरीके से बोला गया उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। और जो बात बोली गई, जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखी हुई बात है, उसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। किस नाम से जानते हैं बेटा? उसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। तो ये सारा का सारा शब्दों का खेल है कि किस शब्द को क्या बोला जाता है। अब अगर आप देखोगे, ये मेरा direct speech है नीचे वाला मेरा जो है बेटा वो Indirect Speech है। तो जब मैं Direct से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर रही थी, मैंने छह बदलाव किए। छह बदलाव को ध्यान से समझना, मैंने कौन कौन से छह बदलाव किए जो बदलाव हमें भी सीखने हैं। पहला बदलाव मैंने किया कि सेड टू को टोल्ड में चेंज किया। पहला बदलाव मैंने क्या किया? पहला बदलाव मैंने किया change of reporting verb. Reporting verb में मैंने बदलाव लाई। दूसरा बदलाव मैंने क्या किया, यहाँ पे कनेक्टर लगाया दैट, मतलब मैंने क्या किया, एडिशन ऑफ कनेक्टर, मैंने कनेक्टर लगाया दैट। तीसरा बदलाव मैंने क्या किया, इस विल को मैंने वुड में चेंज किया, मतलब मैंने क्या किया, चेंज ऑफ टेंसेस, मैंने टेंस बदला। चौथा बदलाव मैंने क्या किया, इस हियर को मैंने देयर बदल बना दिया, हियर को मैंने क्या बना दिया, देयर बना दिया। मतलब चौथा बदलाव जो मैंने किया वो क्या किया, चौथा बदलाव मैंने किया चेंज ऑफ अ वर्ड, मैंने एक शब्द को ही बदल दिया। पांचवा बदलाव मैंने क्या किया, ध्यान से अगर आप देखोगे, पांचवा बदलाव मैंने किया, इस आई को मैंने ही बना दिया, मतलब पांचवा बदलाव क्या था, चेंज ऑफ प्रोनाउन, मैंने प्रोनाउन को चेंज किया। छठा बदलाव मैंने क्या किया, मैंने ये कॉमास हटा दिए, मैंने ये इन्वर्टेड कॉमास हटा दिए, इसका मतलब मैंने स्ट्रक्चर चेंज कर दिया, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। तो जब भी कोई direct speech indirect speech में कन्वर्ट होता है तो ये छह चेंजेस हैं जो किए जाते हैं कन्वर्जन के टाइम। कोई दिक्कत किसी को? इन्हीं सारे चेंजेस को हमें एक एक करके पढ़ना है कि कैसे कौन सी चीज बदल रही है जब हम Direct Speech से Indirect Speech की तरफ मूव कर रहे हैं। ये सारा आपको पीपीटी में मिल जाएगा, डोंट वरी एट ऑल। सबसे पहले बात करेंगे सबसे पहले चेंज की, और वो है चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर को कैसे चेंज किया जाता है? तो स्ट्रक्चर को चेंज करने में कुछ नहीं होता, remove commas and inverted commas. जितने भी कॉमास हैं और जितने भी इन्वर्टेड कॉमास हैं वो हटा दो जब आप Direct से इनडायरेक्ट कन्वर्ट कर रहे हो। मैं आपको सिखा रही हूँ Direct Speech को Indirect Speech में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है, सबसे पहली चीज है कि आप कॉमा और इन्वर्टेड कॉमा को हटा दो। दूसरी चीज क्या होती है, टेंस को देखते हैं, टेंस कैसे बदलता है। तो जब भी चेंज ऑफ टेंसेस की बात होती है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। सबसे पहले तो टेंस को कब चेंज किया जाता है, टेंस को कब चेंज किया जाता है, जब रिपोर्टिंग वर्ब हमारी पास्ट टेंस में होती है। जब रिपोर्टिंग वर्ब किस टेंस में होती है, when reporting verb is in past tense।
तभी टेंस को चेंज किया जाता है, अदरवाइज टेंस को चेंज नहीं किया जाता। There is a change in tenses. अगर आपकी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है या आपकी रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में है तो आप टेंस को कभी भी चेंज नहीं करोगे, चाहे कुछ भी हो जाए। रिपोर्टिंग वर्ब आपकी पास्ट में होगी उसी केस में टेंस को चेंज किया जाएगा। रिपोर्टिंग वर्ब क्या थी? Said to, says to, will say to, वो क्या थी? वो आपकी रिपोर्टिंग वर्ब थी। तो आप इस क्वेश्चन को देख रहे होंगे, यहाँ पे रिपोर्टिंग वर्ब क्या है? सेज, ही सेज, वो कहता है मैं अच्छा नहीं फील कर रहा आज। कौन से टेंस में है रिपोर्टिंग वर्ब? रिपोर्टिंग वर्ब जो है हमारी प्रेजेंट टेंस में है। तो रिपोर्टिंग वर्ब जब भी प्रेजेंट टेंस में होगी या फ्यूचर में होगी, टेंस चेंज नहीं होगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे भी प्रेजेंट टेंस था और यहाँ पर भी प्रेजेंट टेंस ही है। तो जब भी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर किसी में भी होगी, आपका टेंस कभी भी चेंज नहीं होगा। यहाँ पे किसमें थी? प्रेजेंट में थी, तो यहाँ पे भी विल लिखा हुआ था और यहाँ पे भी विल लिखा हुआ था। तो रिपोर्टिंग वर्ब जब भी प्रेजेंट में होगी या फ्यूचर में भी अगर होगी, यहाँ पे will say लिखा हुआ था, रिपोर्टिंग वर्ब किसमें थी बेटा? रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में थी। तो जब भी फ्यूचर में होगी टेंस चेंज नहीं होगा। यहाँ पे भी प्रेजेंट टेंस है और यहाँ पे भी प्रेजेंट टेंस है। क्या ये कॉन्सेप्ट सभी को समझ में आया? Is the concept clear to everyone कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट में होती है या फ्यूचर में होती है तो टेंस चेंज नहीं होता। तो भाई किसमें होता है टेंस चेंज? टेंस चेंज होता है जब आपकी रिपोर्टिंग वर्ब किसमें होती है? जब आपकी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होती है। तो हमारा टेंस तभी चेंज होता है जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होती है। अब टेंस चेंज कैसे होता है उसको समझते हैं। सबसे पहली चीज तो अब टेंस को जितने भी प्रेजेंट हैं अपने, फॉर एग्जाम्पल सिंपल प्रेजेंट है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट है, जितने भी अपने प्रेजेंट टेंसेस हैं वो सारे के सारे बदल जाते हैं अपने अपने पास्ट में। मतलब अगर सिंपल प्रेजेंट था तो Indirect Speech में किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? सिंपल पास्ट में।
प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस था तो वो किसमें चेंज हो जाएगा? पास्ट कॉन्टिन्यूअस में। प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस था तो वो चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। प्रेजेंट परफेक्ट था तो वो चेंज हो जाएगा पास्ट परफेक्ट में। तो जब भी हम Direct से indirect speech को कन्वर्ट करते हैं, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होती है तो रिपोर्टेड स्पीच का प्रेजेंट टेंस पास्ट टेंस में कन्वर्ट हो जाता है। क्या ये बात सभी को क्लियर है? तो जितने भी प्रेजेंट टेंस थे रिपोर्टिंग स्पीच में वो सारे के सारे पास्ट बन जाएँगे। तो for example he said I am unwell, उसने बोला मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं अच्छा नहीं फील कर रहा हूँ। कौन सा टेंस था? Simple present. तो सिंपल प्रेजेंट बेटा किसमें कन्वर्ट होगा? सिंपल प्रेजेंट हमारा कन्वर्ट होगा सिंपल पास्ट। जितने भी प्रेजेंट हैं वो अपने अपने पास्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे। He said that he was unwell, उसने बोला कि उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। जितने भी प्रेजेंट हैं वो सब अपने पास्ट बन गए। क्लियर सभी को? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस था तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस हो गया। लुक एट दिस एग्जाम्पल, उसने बोला मेरे पापा एक किताब पढ़ रहे हैं। He said my father is reading a book. Present continuous किसमें कन्वर्ट होगा? प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस किसमें कन्वर्ट होगा? Past continuous. He said that his father was reading a book. उसने बोला कि उसके पापा एक किताब पढ़ रहे थे। So present continuous will get converted into past continuous. Similarly, present perfect किसमें चेंज होगा? Present perfect would change into past perfect. तो प्रेजेंट परफेक्ट जो है हमारा पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा। जितने प्रेजेंट हैं सब अपने अपने पास्ट बन जाएँगे। तो he said I have passed the examination, कौन सा टेंस है? प्रेजेंट परफेक्ट। किसमें बदलेगा? पास्ट परफेक्ट में। तो हैव पास्ट का क्या हो गया? हैड पास्ट। तो प्रेजेंट परफेक्ट हमारा पास्ट परफेक्ट बन गया। सबके एग्जाम्पल्स हैं, जो भी कॉन्सेप्ट पढ़ाऊँगी सबके एग्जाम्पल से पढ़ाऊँगी, don't worry at all. Present perfect continuous, जो आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होगा वो क्या बन जाएगा बेटा? वो बन जाएगा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। मतलब आई हैव बीन वर्किंग किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? पास्ट में, मतलब had been working. So simple सी बात क्या थी, घूम फिर के जो इतनी सारी बातें करी उसकी एक सिंपल सी बात क्या थी कि टेंस जब Direct speech से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो प्रेजेंट पास्ट में बदल जाता है। प्रेजेंट किसमें चेंज हो जाता है? प्रेजेंट अपने अपने पास्ट में बदल जाता है। कोई डाउट किसी को यहाँ तक? कोई भी डाउट होना तो प्लीज पूछते हुए चलना। ये जो फ्री फाउंडेशन कोर्स है पूरा का पूरा आप सभी के लिए है।
तो कोई भी दिक्कत हो प्लीज कीप आस्किंग मी। समझ में आ रहा है सभी को? यस, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगर प्रेजेंट अपने पास्ट में हो जाएँगे तो पास्ट टेंस का क्या होगा भाई? प्रेजेंट अगर अपने पास्ट में कन्वर्ट हो जाएँगे तो पास्ट का क्या होगा? तो पास्ट का क्या होता है, अगर सिंपल पास्ट होता है तो वो चेंज होता है पास्ट परफेक्ट में। अगर पास्ट कॉन्टिन्यूअस होता है तो वो चेंज होता है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। अगर पास्ट परफेक्ट होता है या फिर पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस होता है तो ये दोनों के दोनों चेंज नहीं होते हैं, नो चेंज एट ऑल। तो मतलब अगर सिंपल पास्ट है तो वो चेंज होगा पास्ट परफेक्ट में, अगर पास्ट कॉन्टिन्यूअस है तो वो चेंज होगा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में। पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है तो इन दोनों में से कोई भी चेंज नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल इस क्वेश्चन को देखते हैं। He said he visited Delhi, उसने बोला कि उसने दिल्ली विजिट किया था। कौन सा टेंस है बेटा ये? Which tense is it? बिल्कुल सही बोला, सिंपल पास्ट है। तो सिंपल पास्ट किसमें कन्वर्ट होता है? सिंपल पास्ट कन्वर्ट होता है पास्ट परफेक्ट में। तो यहाँ पे क्या आएगा? राम सेड, राम ने बोला that he had visited Delhi. Past, simple past को हमने कन्वर्ट किया पास्ट परफेक्ट में। कोई एग्जाम्पल, सॉरी कोई दिक्कत किसी को? आगे बढ़ते हैं। पास्ट कॉन्टिन्यूस मैंने अभी आपको बताया किसमें चेंज होता है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में। तो my brother was working in this factory, my brother was working in this factory, तो वॉज वर्किंग की जगह क्या आएगा? Past perfect continuous tense, that my brother had been working in that factory. Similarly past perfect और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस के टेंस में कोई भी चेंज नहीं होता है, there is no change at all. तो अगर ये पास्ट परफेक्ट है तो यहाँ पे भी पास्ट परफेक्ट ही रहेगा। तो अगर डायरेक्ट स्पीच में पास्ट परफेक्ट है तो indirect speech में भी पास्ट परफेक्ट रहेगा, कोई भी चेंज नहीं आएगा।
समझ में आया यहां तक? प्रेजेंट अपना पास्ट बना रहा था और पास्ट वाला आगे बढ़ रहा था। अब बात करते हैं फ्यूचर में क्या होता है मैम। फिर फ्यूचर में क्या होता है, विल को चेंज कर देते हैं वुड में, शैल को चेंज कर देते हैं शुड में। तो अगर डायरेक्ट स्पीच में विल दिया हुआ है तो वुड बना दो, शैल दिया हुआ है शुड बना दो, कैन दिया हुआ है कुड बना दो, मे दिया हुआ है माइट बना दो। राम विल गो, अगर डायरेक्ट स्पीच में लिखा हुआ है he said Ram will go to the market, तो विल को किसमें चेंज कर दिया, वुड में। He said that Ram would go to the market, will बदल गया वुड में। He said I shall definitely do this work, मैं इस काम को करूंगी, शैल किसमें बदल जाएगा, शुड में। तो he said that he should definitely do that work. अभी मैं बताऊंगी this that में चेंज हो जाता है। तो शैल किसमें चेंज हुआ बेटा, शैल शुड में। सिमिलरली मे माइट में चेंज हो जाता है और कैन जो है वो कुड में चेंज हो जाता है। सो मे को हम माइट में चेंज करते हैं, कैन को कुड में चेंज करते हैं। तो I can do this work, तो क्या आ गया, he could. Similarly he may, तो मे किसमें आ गया, माइट। समझ में आया टेंसेस कैसे चेंज होते हैं सभी को? मैम इतना सारा बता तो दिया, अब याद कैसे होगा? तो मैंने आप लोगों को प्रॉमिस तो किया हुआ है कि इस पूरे के पूरे फाउंडेशन कोर्स में हर चीज टेबल की फॉर्म से याद करवाऊंगी। टेबल याद हो गई तो सब कुछ याद हो गया। तो चलो एक टेबल बनाते हैं टेंसेस कैसे चेंज हुए, फिर एक्सेप्शन भी बताऊंगी, इसमें एक्सेप्शन भी है। तो टेंसेस कैसे चेंज हुए बेटा, तो हमने पहला पॉइंट क्या पढ़ा, ये टेबल मैंने ऐसा आगे भी बनाई हुई है स्लाइड में, बट यहाँ पे भी बता देती हूँ। सारे प्रेजेंट अपने पास्ट हो जाएंगे, पहला पॉइंट ये था। दूसरा पॉइंट ये था कि जो सिंपल पास्ट है वो एक छोड़ के अगला वाला हो जाएगा, मतलब वो तो हो जाएगा पास्ट परफेक्ट, और जो पास्ट परफेक्ट है, सॉरी जो पास्ट कॉन्टिन्यूअस है वो हो जाएगा पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, और जो ये दोनों वाले हैं इनमें चेंज नहीं होगा। अगर पास्ट परफेक्ट दिया हुआ है या पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस दिया हुआ है तो इन दोनों में क्या आएगा, नो चेंज, कोई भी चेंज नहीं आएगा। ये था दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट क्या था, विल होगा वो वुड बन जाएगा, शैल होगा शुड बन जाएगा, कैन होगा कुड बन जाएगा और मे होगा वो माइट बन जाएगा। So this was the complete table जो हमने अभी तक पढ़ी कि कैसे कैसे टेंसेस चेंज होंगे जब हम किसकी बात करेंगे, जब हम बात करेंगे Direct Speech से Indirect Speech की। कोई दिक्कत किसी को इस टेबल में? किसकी बात कर रहे हैं? ये Direct है और ये क्या है? Indirect. कोई दिक्कत इस टेबल में किसी को भी? Anyone, any doubts in this table? चलो अब बात करते हैं एक्सेप्शन की। इंग्लिश हो और एक्सेप्शन ना हो तो मजा ही नहीं आएगा इंग्लिश पढ़ने में और पढ़ाने में। तो अब इसमें एक छोटा सा एक्सेप्शन भी है। वो छोटा सा एक्सेप्शन क्या है? वो एक एक्सेप्शन नहीं है, इनफैक्ट टेंसेस का ही वो एक दूसरा पार्ट है जो कहता है कि ये सब टेंस वेंस कुछ नहीं फर्क पड़ता अगर कोई चीज यूनिवर्सल ट्रूथ हो तो। कोई चीज अगर यूनिवर्सल ट्रूथ हो, यूनिवर्सल ट्रूथ का मतलब क्या होता है? फैक्ट हो। Sun rises in the east, सूरज पूरब में उगता है। Sun sets in the west, सूरज पश्चिम में, क्या बोलते हैं उगने को का ऑपोजिट क्या होता है, मुझे हिंदी वर्ड याद नहीं आ रहा, ढल जाता है। <clears throat> तो सूरज उगता है, ढलता है, तो जो यूनिवर्सल ट्रुथ है, जो बात एक सच्चाई है, फैक्ट है, कोई अगर बात जो कोई हैबिट है, किसी की आदत है, कोई ऐसा काम है जो रूटीन एक्शन है, रेगुलरली होता है, कोई कहावत है, कोई प्रोवर्ब है, तो उन केसेस में ये रूल्स एप्लीकेबल नहीं होते। उन केसेस में नो चेंज इन टेंस, उनमें से किसी भी केस में कोई भी टेंस में चेंज नहीं होता है, चीजें जैसी हैं वो वैसी ही रहती हैं, कोई भी हम चेंज नहीं करेंगे। अगर Direct Speech में जो रिपोर्टिंग स्पीच है वो इनमें से कोई भी है तो। चलो तो अब आते हैं एग्जाम्पल्स पे। The teacher said in the class, teacher ने क्लास में बोला the sun rises in the east, sun जो है ईस्ट में उगता है, पूरब में उगता है। यूनिवर्सल ट्रूथ है भाई, सच्चाई है, सच्चाई का टेंस चेंज नहीं करते, इसीलिए हमने यहाँ पर टेंस चेंज नहीं किया, टेंस वही का वही रहा, सिंपल प्रेजेंट था, सिंपल प्रेजेंट का सिंपल प्रेजेंट ही रहा, we did not change it. He said man is mortal, इंसान नश्वर है, मरना है एक ना एक दिन, तो सच्चाई है भाई, मरना तो मरना ही है, तो हमने टेंस चेंज नहीं किया। That man is mortal. जब भी कोई सच्चाई हो, किसी की कोई आदत हो, किसी तरह का कोई फैक्ट हो, तो कभी भी हम टेंस को चेंज नहीं करते, we never change the tense. कोई दिक्कत?
अब इसको एक बार समराइज कर लेते हैं, पूरा जो हमने पढ़ा है समरी बता देती हूँ जिससे कि आपके दिमाग में हमेशा के लिए बैठ जाए। मेरा मोटिव एक ये भी है इस फाउंडेशन कोर्स को करवाने का कि इस क्लास के बाद मैं आपको ये ना बोलूं कि अपनी कॉपीज खोलो और याद करो, या अपनी कॉपीज खोलो और देखो। मेरा एक मकसद ये भी है इस क्लास को करने का कि आप लोगों के दिमाग में हमेशा के लिए चीजें बैठ जाएं। तो मैं हर वो मेथड यूज करूंगी जिससे आप लोगों को वो चीजें हमेशा के लिए याद हो जाए। मैं बहुत सारे सारे क्वेश्चंस भी करवाऊंगी, मैं टेबल्स भी बनवाऊंगी, मैं कॉन्सेप्ट को अकेला अकेला भी समझाऊंगी, जिससे कि ये चीजें हमेशा के लिए याद हो जाए। तो वही इसकी अगर मैं समरी की बात करती हूँ तो अब समरी पे आ जाते हैं कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट में होगी तभी रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज होगा, जब ये वर्ब पास्ट में होगी तभी चेंज होगा। जो चेंज होगा वो ऐसे होगा कि प्रेजेंट सारे पास्ट बन जाएंगे, सिंपल पास्ट जो है पास्ट परफेक्ट बन जाएगा, पास्ट कॉन्टिन्यूअस जो है पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बन जाएगा, पास्ट परफेक्ट और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में कोई भी चेंज नहीं आएगा, can could बन जाएगा, मे माइट बन जाएगा, will would बन जाएगा, शैल शुड बन जाएगा। जो मैंने टेबल सारी की सारी बनाई थी। कोई दिक्कत किसी को यहां तक? Any problem till here? तो अभी हमने क्या पढ़ा? अभी हमने पढ़ा कि टेंसेस चेंज कैसे होते हैं। अब हमें क्या पढ़ना है? अब हमें पढ़ना है प्रोनाउंस कैसे चेंज होते हैं। ही का शी कैसे हो जाता है, शी का इट कैसे हो जाता है, या दे कैसे हो जाता है। तो अब हम पढ़ने वाले हैं प्रोनाउंस कैसे चेंज होते हैं। तो प्रोनाउंस को चेंज करने का एक सिंपल सा फंडा होता है, पहले वो फंडा आप लोगों को समझा देती हूँ। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। एक समय पानी पी लो जरा। सबसे पहले तीन चीजों को समझते हैं कि फर्स्ट पर्सन क्या होता है, सेकंड पर्सन क्या होता है, थर्ड पर्सन क्या होता है। फर्स्ट पर्सन होता है आई, वी, मतलब जो बोल रहा है, मैं, हम सब, जो बोलने वाला होता है वो होता है हमारा फर्स्ट पर्सन। सेकंड पर्सन होता है जिससे बात की जा रही है, जिससे बात की जा रही है मतलब you. Third person होता है जिसके बारे में बात की जा रही है, बारे में बात की जा रही है मतलब he, she, it, they, Ram, Shyam, Ghanshyam, Balram, तो ये सारे के सारे आपके थर्ड पर्सन है। तो नरेशन में एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट रहता है, वो कॉन्सेप्ट ये रहता है कि अगर आपकी रिपोर्टिंग स्पीच में सब्जेक्ट है, सॉरी, अगर आपकी रिपोर्टिंग स्पीच में फर्स्ट पर्सन है तो फर्स्ट पर्सन को किसके हिसाब से चेंज करोगे? फर्स्ट पर्सन को चेंज करोगे सब्जेक्ट के हिसाब से, सेकंड पर्सन को चेंज करोगे ऑब्जेक्ट के हिसाब से, और थर्ड पर्सन में कोई भी चेंज नहीं। अभी एग्जांपल से समझाऊंगी तो समझ में आएगा। फर्स्ट पर्सन चेंज हुआ सब्जेक्ट के हिसाब से, सेकंड पर्सन चेंज हुआ ऑब्जेक्ट के हिसाब से और थर्ड पर्सन में हमारा कोई भी चेंज नहीं आया। एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने लिखा he said I am doing my work, उसने बोला कि मैं अपना काम कर रहा हूं। ये आई कौन सा पर्सन है और ये माई कौन सा पर्सन है, पहले मुझे एक बात ये बताओ, सभी लोग कमेंट करके बताएंगे। ये आई कौन सा पर्सन है और ये माई कौन सा पर्सन है। कहने से फर्स्ट पर्सन है, ये भी फर्स्ट पर्सन है, ये भी फर्स्ट पर्सन है। अब ये फर्स्ट पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है? फर्स्ट पर्सन चेंज होता है सब्जेक्ट के हिसाब से। सब्जेक्ट का मतलब क्या है? ही। तो ही के हिसाब से चेंज होगा, इसका मतलब ही का क्या बन जाएगा, यहाँ पे आई की जगह ही आ जाएगा और माई की जगह हिज आ जाएगा। His work, उसका काम है। तो, तो जब भी कोई फर्स्ट पर्सन होता है उसको हम किसके हिसाब से चेंज करते हैं बेटा? फर्स्ट पर्सन को हम चेंज करते हैं सब्जेक्ट के हिसाब से, जो मैंने आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में बताया था। सब्जेक्ट कौन होता है? जो बात कर रहा होता है, जो बोल रहा होता है। तो फर्स्ट पर्सन को हमने सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज किया। सेकंड पर्सन को किसके हिसाब से चेंज करते हैं? सेकंड पर्सन का मतलब है यू। तो सेकंड पर्सन को हम चेंज करते हैं यू को ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो मोहन सेड टू you, अब ये यू क्या है? सेकंड पर्सन है। सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होगा? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है? ये यू। तो ये और ये तो सेम ही है भाई, ये और ये तो सेम ही है, तो कोई चेंज ही नहीं होगा। ये यू का यू ही रहेगा और योर का भी योर ही रहेगा। तो second person is changed according to the object. Third person, चलो पहले एक और एग्जांपल कर लेते हैं। Ram said to me you are not doing your work seriously. Ram ने मुझे बोला कि तुम अपना काम सीरियसली नहीं कर रहे हो। यू क्या है? Second person. सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होगा? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। मी क्या है? ऑब्जेक्ट। तो यू की जगह क्या आ जाएगा? मी का सब्जेक्टिव केस क्या होता है? मी को जब बोलने के लिए लगाते हैं तो क्या बोलते हैं? आई बोलते हैं। तो यू की जगह क्या आ जाएगा? आई। और योर की जगह क्या आ जाएगा? मी का पॉसेसिव केस क्या होता है? मी का पॉसेसिव केस होता है माई। तो योर की जगह क्या आ गया? My work. कोई दिक्कत? तो सब्जेक्ट होगा, फर्स्ट पर्सन होगा तो सब्जेक्ट के हिसाब से, सेकंड पर्सन होगा तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से। अगर ऑब्जेक्ट नहीं दे रखा है तो अपने आप से कुछ भी अज्यूम भी कर सकते हो। थर्ड पर्सन अगर होगा तो कोई भी चेंज नहीं होगा, there will be no change अगर आपका थर्ड पर्सन दे रखा है तो। तो अगर मैंने कोई एग्जांपल लिखा, she, he said to Ram Sita should allow her to complete it. तो इसका अगर मैं आपसे पूछूं Indirect Speech में क्या होगा, सीता भी थर्ड पर्सन है, हर भी थर्ड पर्सन है, इसका मतलब कोई भी चेंज नहीं होगा। अच्छा, सेड टू को ना हम टोल्ड में चेंज करते हैं, तो क्या हो जाएगा, ही टोल्ड राम दैट, और पूरा का पूरा बिल्कुल सेम आ जाएगा, Sita should allow her to complete it. Should भी शुड रहेगा और कोई भी प्रोनाउन चेंज नहीं होगा, क्योंकि कौन से प्रोनाउंस थे, थर्ड पर्सन के प्रोनाउंस थे। तो इस तरीके से हमारे प्रोनाउंस चेंज होते हैं। In this way we change the pronouns. तो हमने क्या पढ़ा, चेंज ऑफ प्रोनाउन को एक बार समरी में अगर हम देखें तो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा अगर सब्जेक्ट होगा तो फर्स्ट पर्सन के हिसाब से, ऑब्जेक्ट होगा तो सेकंड पर्सन के हिसाब से, और अगर third person sorry first person होगा तो सब्जेक्ट के हिसाब से, सेकंड पर्सन होगा तो ऑब्जेक्ट के हिसाब से, और अगर थर्ड पर्सन होगा तो नो चेंज। तो आप इसको सन वन टू थ्री से भी याद कर सकते हो। So you can learn it via this method also. कोई दिक्कत? अभी मैंने आपको बताया नहीं है कि पूरा पूरा सेंटेंस कैसे चेंज करते हैं, अभी मैं आपको सिर्फ पार्ट्स वाइज बता रही हूँ। अभी इसको कंबाइन करेंगे, जब असर्टिव सेंटेंसेस पढ़ेंगे, इंटेरोगेटिव पढ़ेंगे, ऑप्टेटिव पढ़ेंगे, इंपेरेटिव पढ़ेंगे, एक्सक्लेमेटरी पढ़ेंगे, तो इन सबको कंबाइन करके एक साथ पढ़ेंगे। अब कुछ शब्द चेंज हो जाते हैं, शब्द कैसे कैसे चेंज करते हैं, हाँ वो भी मैं सब कुछ बताऊंगी, टोल्ड कब करते हैं, सारी चीजें बताऊंगी। तो अगर दिस लिखा होता है तो किसमें बदल जाता है, दैट में। हियर होता है किसमें बदलता है, देयर में। Now means अब, then means तब। टुडे को चेंज कर देते हैं that day में, यस्टरडे को the last day या फिर the previous day, tomorrow को the next day, these को those, this को दैट। तो कुछ कुछ शब्द भी होते हैं, इनको हम इस तरीके से चेंज करते हैं। समझ में आया सभी को कि Direct Speech को Indirect Speech में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब एक एक करके सारे सेंटेंसेस पढ़ेंगे। तो सबसे पहला जो हम पढ़ रहे हैं वो कौन से सेंटेंसेस हैं? सबसे पहला जो हम पढ़ रहे हैं वो है असर्टिव सेंटेंसेस। पहले मुझे बताओ यहां तक का क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अगर यहां तक का क्लियर हुआ होगा तभी आगे का समझ में आएगा। बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी करेंगे।
क्लियर हो गया? क्रिस्टल क्लियर है बिल्कुल, यस और नो? चलो अब अगर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है तो पढ़ते हैं असर्टिव सेंटेंसेस। असर्टिव सेंटेंसेस होते हैं हमारे सिंपल सेंटेंसेस। असर्टिव सेंटेंसेस हमारे कौन से सेंटेंसेस होते हैं? These are simple sentences. Simple positive means affirmative या फिर नेगेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं उनको हम बोलते हैं असर्टिव सेंटेंसेस। कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ते हैं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या कहता है इस असर्टिव सेंटेंस का, कि अगर कहीं भी सेड के आगे टू लगाओ या फिर से के आगे टू लगाओ, will say के आगे टू लगाओ, इस टू का लगना कंपलसरी है। इस टू का लगना क्या है? इस टू का लगना कंपलसरी है। तो इस से सेड को किसमें कन्वर्ट करते हैं? इसको टोल्ड या टेल में कन्वर्ट करते हैं। तो सेड टू को आप कन्वर्ट करोगे टोल्ड में, टोल्ड के आगे कभी भी टू नहीं लगता। से या सेड के आगे टू लगता है, टोल्ड के आगे कभी भी टू नहीं लगता। से टू का मतलब क्या हो जाएगा? टेल। Will say का मतलब हो जाएगा will tell. Says का मतलब हो जाएगा टेल्स, will says या फिर सेस टू का मतलब हो जाएगा टेल्स। तो इनको आप किसमें कन्वर्ट करते हो? इनको आप टेल में या टोल्ड में कन्वर्ट करते हो। क्या कॉन्सेप्ट नंबर वन क्लियर है असर्टिव सेंटेंसेस का? एवरीवन। कॉन्सेप्ट नंबर टू पे आते हैं। कॉन्सेप्ट नंबर टू कहता है कि असर्टिव सेंटेंसेस के केस में जब हम Direct से इनडायरेक्ट कर रहे होते हैं तो एक कनेक्टर ऐड करते हैं हम, और वो कनेक्टर कौन सा लगाते हैं? वो जो कनेक्टर हम लगाते हैं वो होता है that, T H A T, that. तो पहली चीज क्या थी कि से को सेड को हमने टोल्ड में या टेल में कन्वर्ट किया। दूसरी चीज क्या थी बेटा, हमने एक कनेक्टर लगाया और कनेक्टर हमारा क्या था? कनेक्टर था हमारा दैट। ये दो कॉन्सेप्ट्स और एडिशनल थे असर्टिव सेंटेंसेस में। एक एक करके क्वेश्चन से समझते हैं। Ram said he will do it. अब देखो इसका मुझे Indirect Speech बनाना है, तो कहने से सेड के आगे टू नहीं लगा हुआ था तो मैं यहाँ पे टोल्ड नहीं लिख सकती थी, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा, सेड लिखा। बीच में कनेक्टर क्या लगाया, दैट, क्योंकि ये एक असर्टिव सेंटेंस था। असर्टिव सेंटेंस में क्या लगता है, that. He third person है, कहने से थर्ड पर्सन चेंज नहीं होता तो ही का ही ही रह गया। विल किसमें चेंज होता है, वुड में, तो विल का क्या हो गया, वुड हो गया। इट भी थर्ड पर्सन था, थर्ड पर्सन चेंज नहीं होता है तो इट का भी इट रह गया। तो इसका क्या बना, Ram said that he would do it. Ram ने बोला कि वो इस काम को करेगा। सेकंड देखो, Ram says he will do it. अब ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ये प्रेजेंट टेंस में है। जब भी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में होती है क्या कोई टेंस में चेंज होता है? नहीं होता। ये तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट में होती है तो टेंस में चेंज नहीं होता है। तो he will do it का he will do it same to same आ गया। रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है? रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में है। रिपोर्टिंग वर्ब फ्यूचर में होती है तब भी टेंस में चेंज नहीं होता है। तो he will do it का he will do it ही रह गया। कोई दिक्कत कन्वर्जन में? आगे पढ़िए, मुझे बताइए कोई डाउट है क्या इन दोनों के कन्वर्जन में? Direct से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे सेड के आगे टू आ गया बेटा, सेड के आगे टू आ गया तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा? टोल्ड लिखना पड़ेगा। इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा? टोल्ड लिखा। He told Ram, बीच में दैट लगाया। ये कौन सा टेंस था? Simple past. Simple past किसमें चेंज होता है? पास्ट परफेक्ट में। तो इसमें यहाँ पे मुझे क्या लिखना पड़ा? Sita had done it. Second वाले को पढ़िए, he said to Ram, उसने राम को बोला। सेड टू किसमें चेंज होगा? टोल्ड में। He told Ram, उसने राम को बोला that present perfect, present perfect past perfect में चेंज होता है। तो सीता हैड डन it. समझ में आ रहा है सभी को? चलो नेक्स्ट वाला देखिए। Look at these two sentences. He said to Ram, Sita is doing it. Said to किसमें चेंज हुआ? टोल्ड में। बीच में दैट लगा। Is doing present continuous है। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस किसमें चेंज होगा? पास्ट कॉन्टिन्यूअस में। तो Sita was doing it. Present continuous हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूअस बन गया। सेड टू राम, सेड किसमें चेंज हुआ? टोल्ड में। कैन किसमें चेंज होगा? कुड में। तो he told Ram that Sita could do it. Next question, he said he is going to home. इस टू को आप हटा दो क्योंकि गोइंग के साथ एडवर्ब लगता है और होम is an adverb, तो उस टू को हटा सकते हो। He said he is going home. He said told तो नहीं आएगा, टू नहीं लगा हुआ था। Is going किसमें चेंज हो जाएगा? प्रेजेंट अपने पास्ट में चेंज हो जाता है। तो क्या आया? He was going home.
समझ आया असर्टिव सेंटेंसेस में सभी को कि हमने कैसे चेंज किया? अब बात करते हैं अगले पड़ाव की, और अगला पड़ाव है इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस। तो जब हम इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस की बात करते हैं तो उसमें हम कैसे नरेशन करते हैं, तो इसमें एक बड़ी अच्छी बात क्या होती है, इसको हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। पहली कैटेगरी वो है जिन क्वेश्चंस का आंसर येस या नो में आता है। कौन सी कैटेगरी है? जिनका आंसर येस या नो में आता है। Do you like the class, are you enjoying it, did you go there yesterday, have you done it, will you do it. जिस भी क्वेश्चन का आंसर येस या नो में आ रहा है, क्या आप इस काम को कर सकते हैं, क्या आपको अपने ऊपर भरोसा है, क्या आपको मुझ पर भरोसा है, do you believe me. तो जिस भी क्वेश्चन का आंसर येस या नो में आ रहा है तो उसके केस में जो कनेक्टर लगता है वो क्या लगता है, <coughs> उसके केस में जो कनेक्टर लगता है वो इफ या फिर वेदर लगता है। जिन क्वेश्चन का आंसर येस या नो में नहीं आ रहा, what is your name, where have you gone, what were you talking about, what were you discussing that day, उस दिन तुम क्या कर रहे थे, तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा घर कहाँ है। जिन क्वेश्चन का आंसर येस या नो में नहीं आता है, मतलब जिन क्वेश्चन, जो क्वेश्चंस डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होते हैं या फिर हाउ से स्टार्ट होते हैं, तो उनके केस में हम कोई भी एडिशनल कनेक्टर नहीं लगाते, वो डब्ल्यू एच वर्ड ही कनेक्टर का रोल प्ले करता है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है सभी को? तो इंटर, जैसे असर्टिव में हम दैट लगा रहे थे, यहाँ पे हम कोई भी कनेक्टर नहीं लगाते अगर क्वेश्चन डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट हो रहा हो या हाउ से स्टार्ट हो रहा हो, और इफ या वेदर में से कोई एक लगाते हैं अगर उस क्वेश्चन का आंसर येस या नो में आ रहा हो तो। चले तो कुछ क्वेश्चन से समझते हैं, बट उससे पहले एक कॉन्सेप्ट और जो मैं आपको समझाना चाहूंगी, इस बात को स्टार मार्क करके लिखिएगा कि जो Indirect Speech होता है, जब हम Direct से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो Indirect Speech जो होता है is always a statement. हमारा Indirect Speech हमेशा और हमेशा एक स्टेटमेंट होता है। मेरा स्टेटमेंट से क्या मतलब है, इस बात को समझना। मेरा स्टेटमेंट से मतलब है कि सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी। Indirect Speech का स्ट्रक्चर हमेशा ये होता है, मतलब I am आएगा, he is, she was. तो जब भी आप Direct को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हो तो हमेशा इस बात को याद रखना कि जो Indirect Speech होता है वो हमेशा और हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब सब्जेक्ट के आगे हेल्पिंग वर्ब आती है, सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब कभी भी नहीं आती है। चलो अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। He said, उसने बोला, यहाँ पे सेड को किसमें कन्वर्ट करते हैं? आस्क्ड में, क्योंकि सवाल है तो सेड को किसमें कन्वर्ट करोगे? आस्क्ड में। He asked. अब इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में आएगा, इस क्वेश्चन का आंसर यस या नो में आएगा, तो कनेक्टर हमें क्या लगाना पड़ेगा? वेदर। He asked whether, अब ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो सिंपल प्रेजेंट टेंस किसमें चेंज होता है? सिंपल पास्ट में। तो he asked whether he was a doctor, उसने बोला कि क्या वो, उसने पूछा कि क्या वो एक डॉक्टर था। समझ में आ रहा है सभी को? तो जब भी हम क्वेश्चंस Direct Speech को Indirect Speech में कन्वर्ट करते हैं, हम कनेक्टर लगाते हैं वेदर, अगर इफ भी लगा सकते थे, यहाँ पे दोनों ही लगा सकते थे अगर आंसर यस या नो में आता है तो। और जो Indirect Speech होती है वो स्टेटमेंट होता है, मतलब पहले सब्जेक्ट आता है और फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आती है। तो यहाँ पे इज ही था, बट यहाँ पे हमने he was लिखा। इफ और वेदर दोनों आ सकते हैं। <coughs> Look at this question. He said to Ram, do you know his name? उसने राम को बोला कि क्या तुम्हें उसका नाम पता है। चलो सेड टू किसमें हो जाएगा? आस्क्ड में। He asked Ram, question हाँ का आंसर हाँ या ना में आएगा, तो वेदर भी सही है, इफ भी सही है। उसने राम को पूछा वेदर, अब ये यू है, यू क्या है? You is what? Second person. Second person किसके हिसाब से आएगा? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है? राम के हिसाब से। राम को कैसे डिनोट करोगे? ही से। तो यहाँ पे क्या आ गया? Whether he knew his name, कि क्या अगर उसको उसका नाम पता था क्या। नो का न्यू क्यों हो गया? ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है, सिंपल प्रेजेंट सिंपल पास्ट में चेंज होगा, इसीलिए नो की जगह क्या आ गया? नो की जगह न्यू आ गया। कोई दिक्कत किसी को? एनीवन? अगला question, she asked if I would go there.
Indirect speech. She asked which book she referred, indirect speech. So indirect speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है। Indirect speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब क्या है? सब्जेक्ट हमेशा हेल्पिंग वर्ब से पहले आता है। मतलब क्या है? सब्जेक्ट हमेशा हेल्पिंग अपनी वर्ब से पहले आता है। Subject is always before the verb, या तो मेन वर्ब होगी या फिर हेल्पिंग वर्ब होगी। सब्जेक्ट हमेशा और हमेशा मेन वर्ब से या हेल्पिंग वर्ब से पहले आता है। बेटा क्वेश्चन पूछ रहे हो इसलिए आस्क्ड, सेड को, सेड टू को सब में किसमें कन्वर्ट कर देते हैं? आस्क्ड में, एनक्वायर्ड में, इंटेरोगेटेड में, इस तरह के वर्ड्स में चेंज कर देते हैं। इस इस एग्जाम्पल को पढ़ो। I said to him, मैंने उसको बोला, did you go to school yesterday, क्या तुम कल स्कूल गए थे? कन्वर्ट करो इसको। सेड टू किसमें चेंज होगा? आस्क्ड में। I asked him, answer yes या नो में मिलेगा, इसलिए क्या लिखा? वेदर you, कौन सा पर्सन है? सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होगा बेटा? ऑब्जेक्ट के हिसाब से, हिम के हिसाब से। तो हिम का क्या बन जाएगा? ही। वेदर ही, अब यहाँ पे हैड गॉन क्यों लिखा? क्योंकि ये सिंपल पास्ट टेंस था। Simple past tense past perfect में चेंज होता है, तो सिंपल पास्ट को पास्ट परफेक्ट में किया, हैड गॉन टू स्कूल। और यस्टरडे किसमें चेंज होता है? द लास्ट डे या फिर द प्रीवियस डे में, तो द प्रीवियस डे। वेदर की जगह इफ भी लगा सकते थे, कोई दिक्कत? Look at this one, she asked me what is your name, इसका इनडायरेक्ट बनाओ। उसने मुझसे पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है, व्हाट इज योर नेम, क्या बना? She asked me, अब व्हाट लगा हुआ है बेटा, व्हाट लगा हुआ है, आंसर यस या नो में नहीं आएगा, आंसर यस या नो में नहीं आएगा, इसका मतलब क्या है? इफ या वेदर नहीं लगेगा, राइट right. इस केस में हम इफ या वेदर को यूज नहीं करेंगे। So she asked me what my name was, उसने मुझसे पूछा कि मेरा नाम क्या था। क्या आया? पहले सब्जेक्ट आया और फिर आपकी हेल्पिंग वर्ब। दिक्कत किसी को? एनीवन? तो कुछ चीजों को एक बार रिवाइज करते हैं। अभी तक हमने जो चीज पढ़ी है उसको रिवाइज करते हैं। तो हमने क्या पढ़ा? अगर स्टेटमेंट में सेड टू होता है तो वो टोल्ड बन जाता है, क्वेश्चन में सेड टू हो चाहे सेड हो, कुछ भी हो, वो आस्क्ड बन जाता है। रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट में होती है तो टेंसेस इस तरीके से चेंज हो जाते हैं। तो ये ये कॉन्सेप्ट्स हमने अभी तक पढ़े हैं। हमने असर्टिव पढ़ लिया है, हमने इंटेरोगेटिव पढ़ लिया है, कोई दिक्कत? चलो ये सेंटेंस में एक गलती है, मुझे वो गलती बताओ, इस सेंटेंस में क्या गलती है। He said to Sita are you happy, उसने सीता को बोला क्या तुम खुश हो। सेड टू किसमें आ गया? आस्क्ड में। यहाँ पे क्या आएगा? इफ, क्योंकि आंसर यस या नो में इफ भी लगा सकते हो, वेदर भी लगा सकते हो। उसने सीता को पूछा वेदर she was happy, क्या वो हैप्पी थी। He said to Sita why are you happy, भाई तुम खुश क्यों हो। अब वाई लग गया तो मतलब इफ या वेदर नहीं लगेगा। He asked Sita why she was happy. तो अगर यस या नो में आंसर है तो if weather लगा दोगे, यस या नो में आंसर नहीं है तो इफ और वेदर नहीं आएगा। Clear everyone? Read these two sentences. बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारी एक्सरसाइजेस हैं, बस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेना। He said to Sita do you like mangoes, क्या तुम्हें मैंगोज पसंद है? सिंपल प्रेजेंट टेंस है। सिंपल प्रेजेंट किसमें हो जाएगा? सिंपल पास्ट में। सिंपल पास्ट का मतलब क्या है? वर्ब की second form. So he asked Sita if she liked mangoes. उसने सीता से पूछा अगर उसे मैंगोज पसंद थे। He said to Sita how have you done it, उसने सीता को पूछा तुमने कैसे किया ये। He asked Sita how she had done it. Present perfect tense किसमें कन्वर्ट हुआ? Present perfect tense past perfect में। शी क्यों आया? You second person, किसके हिसाब से चेंज होगा? सीता के हिसाब से। सीता क्या है? लड़की है, तो क्या आएगा? शी आएगा। इट क्यों नहीं चेंज हुआ? It third person था, थर्ड पर्सन में कोई भी चेंज नहीं आता। तो this is what, this is right. समझ में आया सभी को असर्टिव सेंटेंसेस और इंपेरेटिव सेंटेंसेस? कोई दिक्कत? Any problems anyone? चलो अब आ जाते हैं हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस पे। इंपेरेटिव सेंटेंसेस बेसिकली हमारे ये चार तरीके के होते हैं, एडवाइस, रिक्वेस्ट, ऑर्डर और प्रपोजल। सबसे पहले हम आते हैं इंपेरेटिव सेंटेंसेस पे। तो इंपेरेटिव सेंटेंसेस हमारे बेसिकली चार तरीके के होते हैं। सबसे पहले एडवाइस, आप किसी को कोई सजेशन दे रहे हो, कोई एडवाइस दे रहे हो। For example obey your elders, आपने किसी को एडवाइस क्या दिया? अपने एल्डर्स की, अपने बड़ों की बात मानो। आपने रिक्वेस्ट किया या please give me a pen, मुझे एक पेन दे दो, एक वर्ड और ऐड कर दिया इससे पहले प्लीज। आपने किसी को ऑर्डर दिया दरवाजा बंद कर दो, शट the door. आपने किसी को एक प्रपोजल दिया कि let's go for a walk, let us go for a walk. तो ये चारों के चारों सेंटेंसेस जो मैंने आपके सामने लिखे हैं, ये चारों के चारों आपके इंपेरेटिव सेंटेंसेस हैं। अब इन इंपेरेटिव सेंटेंसेस की एक खास बात होती है। खास बात क्या होती है, हम पहचानते कैसे हैं कि कोई सेंटेंस इंपेरेटिव है या नहीं? तो उस इंपेरेटिव सेंटेंस की जो खास बात होती है बेटा वो ये होती है कि ये जो सेंटेंसेस हैं they start with a verb. कुछ वर्ड्स को छोड़ दो, प्लीज को छोड़ दो, अदरवाइज ये जो सेंटेंसेस हैं ये हमेशा और हमेशा वर्ब से स्टार्ट करते हैं। ओबे your elders में आपकी ओबे वर्ब है, please give me a pen में आपका गिव वर्ब है, शट the door में शट वर्ब है, let us go for a walk में लेट वर्ब है। So imperative sentences always and always start with a verb. अगली इंपॉर्टेंट चीज जो मुझे आप लोगों को बतानी है वो ये है कि जब भी हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस में कन्वर्जन करते हैं, whenever we convert from direct to indirect speech, हम कनेक्टर क्या लगाते हैं बेटा? हम जो कनेक्टर लगाते हैं वो कनेक्टर होता है टू, टी ओ टू। हमारी रिपोर्टिंग वर्ब जो होती है वो किसके हिसाब से चेंज होती है, किस तरह का वो सेंटेंस है। अगर वो एक रिक्वेस्ट है तो आप रिक्वेस्टेड लिखोगे, अगर वो एक ऑर्डर है आप ऑर्डर्ड लिख सकते हो, या फिर आप कमांडेड लिख सकते हो। अगर वो एक सजेशन है तो आप सजेस्टेड लिख सकते हो या एडवाइज्ड भी लिख सकते हो। अगर कोई प्रपोजल है तो आप प्रपोज्ड लिख सकते हो। बहुत बार हम आस्क्ड भी लिखते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंसेस के केस में हम क्या भी लिखते हैं, इंपेरेटिव सेंटेंसेस के केस में हम आस्क्ड भी लिखते हैं। तो कनेक्टर हम टू लगाते हैं और ये सारी की सारी हम रिपोर्टिंग वर्ब्स का इस्तेमाल करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने एक एग्जाम्पल लिया, he said to me please give a book. उसने मुझे बोला कि कृपया करके एक किताब दीजिए। तो क्योंकि रिक्वेस्ट कर रहा है तो ये प्लीज हट जाएगा और प्लीज की जगह क्या आ जाएगा, रिक्वेस्टेड। ही रिक्वेस्टेड मी, उसने मुझे रिक्वेस्ट किया, कनेक्टर क्या लगा, टू, और पूरा का पूरा सेंटेंस बिल्कुल वैसा का वैसा आ गया, टू गिव अ बुक। तो जब भी हम कन्वर्जन करेंगे डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में, हम इंपेरेटिव सेंटेंस के केस में जो कनेक्टर लगाएँगे वो टू होगा। कुछ और सेंटेंसेस देखते हैं। He said to the servant close the door. अब सर्वेंट को बोल रहा है तो ऑर्डर कर रहा होगा, जाहिर सी बात है। तो हमने क्या लिखा, he asked the servant, asked भी सही है। हम यहाँ पे ऑर्डर्ड भी लिख सकते थे, हम यहाँ पे कमांडेड भी लिख सकते थे, हम यहाँ पे डायरेक्टेड भी लिख सकते थे। इन सारे के सारे वर्ड्स का मीनिंग क्या होता है? आदेश देना। उसने सर्वेंट को सर्वेंट को आदेश दिया कि वो दरवाजा बंद कर। कनेक्टर क्या लगाया हमने यहाँ पे? जो कनेक्टर हमने यहाँ पे लगाया वो था टी ओ टू। कोई दिक्कत, कोई भी तरह की प्रॉब्लम? अब मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया है, मुझे इसका Indirect Speech बताइए। एवरीवन प्लीज टेल मी। ध्यान से पढ़िएगा, घोटाला नहीं करना है किसी को भी। The king said to his men, don't be afraid of the enemy. आप देख रहे हैं ये वर्ब से स्टार्ट हो रहा है, वर्ब से स्टार्ट हो रहा है, इसका मतलब कौन सा सेंटेंस हो गया? हाँ जी बेटा, ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस है। बट फेस, यहाँ पे भी वर्ब आ रही है, इसका मतलब ये भी कौन सा सेंटेंस है? ये भी इंपेरेटिव सेंटेंस है। मतलब दोनों में जिस कनेक्टर का इस्तेमाल होगा वो होगा टी ओ टू। हमें दोनों में ही कनेक्टर जो इस्तेमाल करना है वो क्या होगा? टी ओ टू। चलिए फर्स्ट वाले को देखते हैं। The king ordered his men, advised his men, told his men, asked his men, तीनों सही लग रहे हैं। To not be afraid, to not be afraid, not to be afraid, not to be afraid. And they, ये they had कैसे आ गया? ये गलत हो गया किसकी वजह से? They had की वजह से। They should कहां से आ गया भाई? इंपेरेटिव सेंटेंसेस थे, ये भी कैंसिल हो गया। टू फेस देम ब्रेवली बिल्कुल सही है, टू कनेक्टर का इस्तेमाल किया हमने। एंड they had आ गया, तो ये भी हमारा गलत, क्योंकि दोनों पार्ट्स जो थे बट के दोनों तरफ दोनों इंपेरेटिव सेंटेंसेस थे, तो दोनों में हमें टू लगाना जरूरी था। तो किंग ने अपने मेन को एडवाइस दिया, क्या एडवाइस किया कि डरो मत, not to be afraid of the enemy, और क्या बोला, but to face them bravely, उनको ब्रेवली फेस करो। कितने लोगों का ठीक निकला? चलिए next question on your screen, tell me the answer. She said to the passenger, उसने पैसेंजर को बोला प्लीज डोंट स्मोक हियर, यहाँ पे स्मोक मत करो। प्लीज लिखा हुआ है बेटा, इसका मतलब कौन सा वर्ड आएगा? राइट, right, इसका मतलब यहाँ पे रिक्वेस्टेड वर्ड आएगा। So she requested the passenger, here किसमें कन्वर्ट होगा? Here convert होता है देयर में, तो देयर में सारे में सारे में कन्वर्टेड है। He didn't तो नहीं आ सकता, टू लगाएंगे भाई, दैट तो नहीं लगाएंगे क्योंकि इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो ये एलिमिनेट हो गया। She requested to the passenger नहीं होता, रिक्वेस्ट के आगे डायरेक्टली ऑब्जेक्ट आता है, रिक्वेस्टेड द पैसेंजर, सी भी कैंसिल आउट हो गया। She requested the passenger to not smoke. अच्छा, हमेशा जो टू वर्ड होता है ना, नॉट के आगे आता है, टू not नहीं करते, not to करते हैं।
तो ये जो टू वर्ड होता है इसको हम नॉट के आगे लगाते हैं, नॉट के पहले नहीं लगाते। तो दोनों में ही नॉट के आगे कौन कौन से ऑप्शंस बचे थे हमारे, ये इसमें not to लिखा हुआ है, इसमें टू not लिखा हुआ है, तो ये वाला ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया। So what is the final answer? Final answer is option number B. She requested the passenger, उसने पैसेंजर को रिक्वेस्ट किया कि वो वहां पे स्मोक ना करे। हियर को किसमें कन्वर्ट किया हमने? हियर को हमने देयर में कन्वर्ट किया। कोई दिक्कत किसी को? चलिए अगले इंपॉर्टेंट बात पे आते हैं। बहुत बार क्या होता है, जब हमारे पास क्वेश्चन आता है तो हमारे पास कुछ ऐसे वर्ड्स लिखे हुए होते हैं direct speech में। सर लिखा हुआ होता है कभी कभी, your honour लिखा होता है, your majesty लिखा होता है, प्लीज लिखा होता है, काइंडली लिखा होता है। तो जब भी हम Direct से इनडायरेक्ट की तरफ मूव करते हैं तो हम इन सारे के सारे वर्ड्स को क्या करते हैं बेटा, हम इन सारे के सारे वर्ड्स को एलिमिनेट कर देते हैं या फिर हटा देते हैं। We remove these words और we eliminate these words. और इन वर्ड्स की जगह हम कोई एक वर्ड ऐड करते हैं जो हमारा फीलिंग को शो करता है। फॉर एग्जाम्पल मैं किसी को सर बोल रही हूँ, इसका मतलब क्या है, मैं उसको रिस्पेक्ट दे रही हूँ। अगर मैं किसी को सर बोल रही हूँ, इसका मतलब क्या है, मैं उसको रिस्पेक्ट दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैं कौन सा वर्ड यूज करूंगी, इनकी जगह जो हम वर्ड यूज करते हैं वो होता है रिस्पेक्टफुली। समझ में आया? तो जब भी इस तरह का वर्ड दिया गया होगा आप क्या वर्ड यूज करोगे, you will use the word respectfully. Look at this question now. इस क्वेश्चन को देखिए, the student said to the teacher, student ने टीचर को बोला sir mark me present, sir मेरी प्रेजेंट लगा दीजिए। सर लिखा हुआ था, तो जब हमने इसे direct speech से indirect speech में कन्वर्ट किया तो हमने इस सर को हटा के क्या लिखा, respectfully. The student respectfully requested, student ने रिस्पेक्टफुली रिक्वेस्ट किया टीचर को कि वो उनको उसको प्रेजेंट मार्क कर दे। इंपेरेटिव सेंटेंस था, वर्ब से स्टार्ट हो रहा था, इसलिए जो कनेक्टर आया वो क्या आया, इसीलिए जो कनेक्टर आया वो टी ओ टू आया। समझ में आया सभी को? Is it clear everyone? आप लोग को पता नहीं चैट में ना कुछ अलग ही बातें चल रही होती हैं, आप लोगों की चैट में कुछ अलग ही बातें चल रही होती हैं। पढ़ाई अगला जो टॉपिक है उस पर कंसंट्रेशन खत्म हो गया आप लोगों का, आप लोगों का कुछ और ही टॉपिक चलता रहता है। I don't know understand, I don't understand कि चीजें क्यों करते हो। पहले तो आप लोग बोलते हो कि मैम ये टॉपिक हमें क्लियर नहीं है, ये टॉपिक हमें पढ़ा दो, हमें समझा दो, हमारे बे-, हमारा बेसिक क्लियर नहीं है, हमारा फाउंडेशन क्लियर नहीं है, मैम जॉब नहीं लग रही है, इतने टाइम से तैयारी कर रहे हैं। और जब कोई पढ़ाता है आपको पूरी अपनी एनर्जी लगा देता है, पूरी जी जान लगा देता है उस काम को करने के लिए, दिन रात मेहनत करने के बाद इस तरह की पीपीटीज बनती हैं, कंटेंट बनता है, क्लासेस ली जाती हैं, सारी चीजें होती हैं। गले में बहुत दर्द हो रहा है सुबह से, फिर भी ये क्लास ले रही हूँ। तब आप कुछ अलग तरह की ही बातें कर रहे हो तो कमेंट सेक्शन में कोई फोकस नहीं दिखाते हो। दिस इज वेरी बैड, ये चीज बहुत खराब है। अगर आप लोग इस तरीके से इन क्लासेस में कुछ और बातें करोगे तो मैं ये क्लासेस छोड़ दूंगी, आई वोंट टीच, मुझे नहीं पढ़ाना इस तरीके से। मैं अपनी प्लस क्लासेस से बहुत खुश हूँ, परफेक्शन क्लास से बहुत खुश हूँ। जो सिंसियर बच्चे होंगे उनको वहां जाके पढ़ा दूंगी। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो इसलिए प्लीज फोकस बेटा, फोकस करो, बहुत इंपॉर्टेंट है कंसंट्रेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है फोकस। अगले तरह के सेंटेंसेस पे आते हैं और the next kind of sentences are what, optative sentences. Optative sentences क्या होते हैं? ऑप्टेटिव सेंटेंसेस होते हैं जब हम किसी तरह की ब्लेसिंग किसी को देते हैं, जब हम किसी को कोई श्राप देते हैं। तो जब कोई ब्लेसिंग देते हैं, जब कोई श्राप देते हैं, उस तरह के सेंटेंसेस को हम बोलते हैं ऑप्टेटिव सेंटेंसेस। वॉइस ठीक आ रही है ना? वॉइस में कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही किसी को? एक बार मुझे बता दो, वॉइस में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? हो रही है दिक्कत वॉइस में? हाँ, तो ब्लेसिंग देने का मतलब क्या हो गया? किसी को कोई आशीर्वाद दे रहे हो, for example may God bless you, भगवान आपका भला करे। मे यू लिव लॉन्ग, आपकी बहुत लंबा जियो, मे यू लिव लॉन्ग मतलब आपकी उम्र बहुत अच्छी हो। लॉन्ग लिव द किंग, राजा जुग जुग जिए। फिर किसी को आप कोई श्राप देते हो, किसी को आपने कुछ बुरा भला बोला, may all your teeth get broken, आपके सारे दांत टूट जाएं। तो जब भी हम किसी को कोई ब्लेसिंग देते हैं या किसी को कोई आशीर्वाद देते हैं या किसी को कोई श्राप देते हैं, तो उस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं वो हमारे कौन से होते हैं? उस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं वो हमारे ऑप्टेटिव सेंटेंसेस होते हैं। चलिए अब ऑप्टेटिव सेंटेंसेस का कन्वर्जन पढ़ते हैं कि Direct Speech से Indirect Speech में हम इन्हें कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो इसमें जो कनेक्टर यूज होता है वो क्या होता है? देखो इसमें दैट लगा भी लेते हैं और इसमें नो कनेक्टर भी होता है, मतलब कनेक्टर लगाना जरूरी भी नहीं होता है। तो it's not important to use the connector. तो आप इन सेंटेंसेस को विदाउट कनेक्टर भी बना सकते हो और इस सेंटेंस में आप दैट भी लगा सकते हो। इशू है वॉइस में, एक बार मैं चेक कर लेती हूँ क्या इशू है।
एक मिनट दीजिए,
और इसमें नो कनेक्टर भी होता है, मतलब
मुझे तो ठीक आ रही है आवाज़ भी। हम्म। तो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है बेटा इसमें? दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि मे जो होता है वो माइट में कन्वर्ट हो जाता है। मे किसमें कन्वर्ट हो जाता है? मे माइट में कन्वर्ट हो जाता है। और अगर नहीं भी लिखा होता है तब भी हम इसमें जो शब्द यूज करते हैं वो कौन सा वर्ड होता है? वो माइट होता है। और एक और चीज जो मैं हमेशा से आपको बताती आ रही हूँ कि जो आपका Indirect Speech होता है, it is always a statement. Indirect speech क्या होता है? Indirect speech is always a statement. Always a statement का मतलब बेटा क्या होता है? ऑलवेज अ स्टेटमेंट का मतलब होता है पहले सब्जेक्ट आएगा और फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा। तो Indirect Speech में हमेशा और हमेशा पहले सब्जेक्ट आता है और फिर उसके बाद आपकी हेल्पिंग वर्ब आती है। अब इस सेंटेंस को कन्वर्ट करते हैं, क्या है? He said to me may God help you. तो क्या हो जाएगा? ही ब्लेसिंग है, ब्लेसिंग है तो क्या हो जाएगा? ब्लेस्ड मी, उसने मुझे ब्लेस किया, ब्लेस्ड मी that. अब पहले सब्जेक्ट आएगा फिर हेल्पिंग वर्ब आएगी, इसका मतलब क्या होगा? पहले गॉड आएगा और फिर माइट आएगा, that God might help. उसने मुझे ब्लेसिंग दी, क्या ब्लेसिंग दी? कि भगवान मेरा भला करे। तो मे को हमने माइट बनाया और गॉड पहले लगाया, क्यों? क्योंकि Indirect Speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब सब्जेक्ट हमेशा पहले आता है और हेल्पिंग वर्ब हमेशा बाद में आती है। कुछ और एग्जाम्पल से समझते हैं, let's understand them with the help of some more questions. मैंने एक सेंटेंस लिखा, he said long live the king. उसने क्या बोला कि राजा जुग जुग जिए। इसकी पैसिव वॉइस, सॉरी, इसकी Indirect Speech क्या होगी? ही विश्ड। अब आप दैट लगाओ नहीं लगाओ दोनों तरीके से सही है। He wished the king, helping verb क्या लगाते हैं? Might. The king might live long. उसकी क्या विश थी कि जो राजा है वो जुग जुग जिए, the king might live long. समझ में आया कि ऑप्टेटिव सेंटेंसेस को हम किस तरीके से Direct से इनडायरेक्ट करते हैं? कोई डाउट किसी को? एक बार मुझे बता दो, किसी को कोई भी डाउट हो तो। Anyone, any doubts? चलो अब आ जाते हैं अगले तरह के सेंटेंसेस पे, उनको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस क्या होते हैं? जब आप अपनी भावनाओं को, अपने दुख को, अपने दर्द को, अपनी सुख को, अपनी खुशी को वर्ड्स में शो करते हो। क्या करते हो? जब आप अपने इमोशंस को अपनी फीलिंग्स को किसकी हेल्प से समझाते हो? शब्दों की हेल्प से समझाते हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं exclamatory sentences. For example hurray भी बोलते हैं कि मेरा रिजल्ट आ गया, मतलब आप क्या दिखा रहे हो? आप हैप्पीनेस शो कर रहे हो, आप बहुत ज्यादा खुश हो। आपने अपना रिजल्ट देखा, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आप क्या बोलोगे? शिट, अलास। अलास मतलब आपको क्या हुआ? दुख हुआ कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो अलास को किस लिए शो यूज करते हैं? जब आप दुखी हो, सैडनेस है आपके अंदर, आप अपना सॉरो दिखा रहे हो, आप अपना ग्रीफ दिखा रहे हो, तो उसके लिए कौन सा वर्ड यूज होता है? अलास। आपका रिजल्ट आया, आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आपने अलास बोला, लेकिन आपके दोस्त का सिलेक्शन हो गया, तो कौन सी वाली फीलिंग आएगी? दोस्त का सिलेक्शन हो गया, हुर्रे, वाओ। नहीं मैम, अलास वाली फीलिंग आएगी, हमारा नहीं हुआ, दोस्त का हो गया तो हम सुखी खुश कैसे हो जाएंगे, तो दुख वाली फीलिंग आएगी। हाँ, ऐसा भी है। कितने लोगों को खुशी वाली फीलिंग आएगी और कितने लोगों को दुख वाली फीलिंग आएगी, वो जल्दी से बता दो। मैम हमारे मुंह से तो निकलेगा शिट। तो जब भी हम अपने इमोशंस को अपने वर्ड्स में शो करते हैं तो उन सेंटेंसेस को हम क्या बोलते हैं? उन सेंटेंसेस को हम एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस बोलते हैं। किसी को शाबाशी देनी होती है तो क्या बोलते हैं? ब्रावो। ब्रावो मीन्स शाबाश, वेल डन। किसी को शाबाशी देनी होती है क्या बोलते हैं? वेल डन, ब्रावो। इन दोनों का मतलब क्या होता है? शाबाश, बहुत बढ़िया। चलो अब कन्वर्जन्स पढ़ते हैं कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में हम Direct Speech से Indirect Speech में कैसे कन्वर्ट करते हैं। सबसे पहली चीज तो बेटा इसमें कनेक्टर कौन सा यूज होता है? इसमें जो कनेक्टर यूज होता है वो होता है आपका दैट। दूसरी बात, इसमें रिपोर्टिंग वर्ब क्या यूज होती है? इसमें जो रिपोर्टिंग वर्ब यूज होती है वो अलग-अलग होती है। कोई इंसान खुश है तो आप क्या बोलोगे? एक्सक्लेम्ड विद हैप्पीनेस। कोई इंसान दुखी है तो आप क्या बोलोगे? एक्सक्लेम्ड विद सॉरो। कोई इंसान है जिसमें को आप शाबाशी दे रहे हो तो क्या बोलोगे? एप्लॉडेड dash saying that, उस इंसान की तारीफ करी इस बात को बोलते हुए। तो दैट तो हमारा कनेक्टर है ही। तो इस तरीके से आप यही वर्ड्स यूज करते हो जब आप एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच की तरफ मूव करते हो। अब ये वाला सेंटेंस देखते हैं। He said, उसने बोला शाबाश, तुमने बहुत बढ़िया काम किया। और ये सेंटेंस ना मुझे आप लोगों को बोलना है और मैं चाहती हूँ कि मैं ये सेंटेंस आप लोगों को इसी साल बोलूँ, और इसलिए मुझे आप सभी से ना सिलेक्शन चाहिए इस साल। तो I want selection from you and I want to speak the sentence to all of you. क्या? Bravo, you have done well, शाबाश, आपने बहुत अच्छा काम किया है। तो इसका इनडायरेक्ट स्पीच क्या हो जाएगा? इसका इनडायरेक्ट स्पीच हो जाएगा ही एक्सक्लेम्ड, एक्सक्लेम्ड नहीं, ब्रावो लिखा हुआ है तो क्या लिखेंगे? अपलॉडेड। अपलॉडेड मीन्स उसने तारीफ करी। ही अपलॉडेड, किसकी तारीफ करी? फॉर एग्जाम्पल मेरी तारीफ करी, मैंने he said to me कर दिया इसको, मैंने इसको क्या कर दिया? He said to me. So he applauded me saying that, क्या कहते हुए उसने मेरी तारीफ करी? You second person, second person किसके हिसाब से चेंज होता है? ऑब्जेक्ट के हिसाब से, मतलब मी, मी का क्या बन जाएगा? I. Present perfect, present perfect इसमें चेंज होता है पास्ट परफेक्ट में। Saying that I had done, उसने मेरी तारीफ करी ये बोलते हुए कि मैंने बहुत अच्छा काम किया है। क्लियर? कोई दिक्कत? तो जब मैं आपको बोलूंगी bravo you have done well, आप अपने घर वालों को क्या बोलोगे? Nimisha ma'am applauded me saying that I had done well. Nimisha ma'am ने मेरी तारीफ करी, मुझे शाबाशी दी ये कहते हुए कि मैंने बहुत अच्छा काम किया है। He said, what a lovely voice she has. कितनी प्यारी आवाज है उसकी। करो इसको कन्वर्ट, क्या होगा? ये जब वॉट लगा होता है ना तो इसको ना हम खुशी ही शो करते हैं या फिर इसको हम अमेजमेंट शो करते हैं। सो ही एक्सक्लेम्ड विद सरप्राइज भी कह सकते हैं, अमेजमेंट। अमेजमेंट मीन्स हैरान होके, दैट अभी she third person है, थर्ड पर्सन तो चेंज होता नहीं है, तो she had a lovely voice. उसने ऐसे कैसे एक्सक्लेम किया? हैरान होके उसने इस बात को बोला कि उसकी आवाज बहुत प्यारी थी। फिर से वही स्टेटमेंट बेटा, क्या? Indirect speech is always a statement.
जो हमारी Indirect Speech होती है ये हमेशा क्या होता है, हमेशा ये एक स्टेटमेंट होती है। स्टेटमेंट का मतलब क्या हो गया, सब्जेक्ट को पहले लगाएँगे और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाएँगे। तो ये इस तरीके से हम अपने एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस को direct speech से indirect speech में कन्वर्ट करते हैं। इस सेंटेंस को चेंज करके बताइए। हाँ जी, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन बोला जा रहा है, तो what will be the indirect speech of it? He congratulated her, उसने क्या किया, कॉन्ग्रेचुलेट किया उसको। ही कॉन्ग्रेचुलेटेड हर, क्या कहते हुए कॉन्ग्रेचुलेट किया? He congratulated her saying that, अब ये यू है बेटा, सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होगा, ऑब्जेक्ट के हिसाब से, मतलब हर के हिसाब से। तो हर का क्या बनाना पड़ेगा, she, she had done, उसने उसे कॉन्ग्रेचुलेट किया इस बात को कहते हुए कि उसने बहुत अच्छा किया है। And I am very happy to see maximum बच्चों के आंसर्स सही हैं। इसका मतलब आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है और यहाँ पे मेरा काम पूरा हो रहा है, जिस मकसद से क्लासेस ली जा रही हैं आपको समझाने की, और वो चीज़ पूरी हो रही है। I am very happy. चलिए अगला क्वेश्चन, इसको कन्वर्ट कीजिए। The player said hurrah we have won the match. खुशी हो रही है, क्या बनेगा? The player exclaimed with happiness that. अभी वी है, we first person के हिसाब से, फर्स्ट पर्सन का मतलब है the player. अब ये we plural है, तो प्लेयर का प्लूरल क्या हो गया, प्लेयर्स, और प्लेयर्स के लिए क्या लगाओगे, they. That they had won the match. उसने इस बात को बहुत खुशी से बोला कि उन लोगों ने मैच को जीत लिया। समझ में आया क्वेश्चन? चलिए next question on your screen.
कन्वर्ट कीजिए इसको। She said alas I have lost my gold necklace. Shit man, मेरा गोल्ड नेकलेस खो गया, बहुत दुख है। दुख है तो क्या आएगा? She exclaimed with sorrow, उसने इस बात को बहुत दुखी होते हुए कहा that she had lost her, she had lost her gold necklace. उसने इस बात को बहुत दुखी होते हुए कहा कि उसका गोल्ड जो नेकलेस है वो खो गया है। समझ आया सभी को कैसे किया हमने, कैसे कर रहे हैं हम direct to indirect? चले लास्ट क्वेश्चन ऑफ एक्सक्लेमेटरी, उसके बाद हम एक्सरसाइज की तरफ मूव करेंगे। He said what a horrible scene, कितना भयानक दृश्य है। अब वो डर रहा है, डर रहा है तो क्या आ जाएगा? फियर। तो क्या हो जाएगा? He exclaimed with fear that, अब देखो what a horrible scene, अब यहाँ पे सब्जेक्ट भी कुछ नहीं है और हेल्पिंग वर्ब भी कुछ नहीं है, लेकिन हमको तो पता है भाई कि Indirect Speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब सब्जेक्ट भी लगाना पड़ेगा और हेल्पिंग वर्ब भी लगानी पड़ेगी, और इस सेंटेंस में दोनों में से कुछ भी नहीं है, तो हमें अज्यूम करना पड़ेगा कि सब्जेक्ट क्या है it, helping verb क्या है वॉज। अब हम इसको कर सकते हैं it was horrible scene. उसने इस बात को डर से दिखाया कि वो एक बहुत भयंकर सीन था। समझ आया सभी को? क्लियर एवरीवन? यस और नो my champions? सो यहाँ पे हमने Direct और Indirect Speech को बिल्कुल बेसिक लेवल से बिल्कुल एडवांस लेवल तक पढ़ लिया है। मैंने आपको हर तरह के सेंटेंसेस का कन्वर्शन बताया है, assertive, interrogative, imperative, optative, exclamatory, सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हैं मैंने आपको नरेशन में। यहाँ तक किसी को कोई भी डाउट हो तो पूछिए। वैसे मुझे लगता है कि कॉन्सेप्ट्स आप लोगों के बहुत स्ट्रांग हो चुके हैं Direct और इनडायरेक्ट के। अब जो अगला कदम हमें उठाना है वो ये है कि अब हमें प्रैक्टिस एक्सरसाइज करनी है। सो, अब हम क्या करने जा रहे हैं, अब हम प्रैक्टिस करने जा रहे हैं बहुत सारे क्वेश्चंस की, जिससे कि ये कॉन्सेप्ट्स हमें बहुत अच्छे से हमारे दिमाग में बैठ जाए। यस, करें स्टार्ट एक्सरसाइज। एक रिक्वेस्ट करूंगी, 1700 students are watching but likes अभी भी 1.2 के हैं। मैं सभी को रिक्वेस्ट करूंगी कि जितने भी बच्चे हैं जो जिनको कुछ, कुछ भी फायदा हो रहा है इस क्लास से, चीज़ें समझ में आ रही हैं, अच्छा लग रहा है, एक बार लाइक बटन पे प्रेस जरूर कर दीजिएगा। चलो अब आते हैं एक एक क्वेश्चन पे। तो question number 1 on your screen, answers बताते हुए चलेंगे। She said to me what is your name, क्या होगा? इज किस में चेंज होगा? वॉज में, तो ये इज तो चला गया। दूसरी बात, योर है, योर सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, मतलब मी के हिसाब से, तो योर की जगह क्या आएगा? माय, तो ये वाला भी चला गया। तीसरी बात, Indirect Speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब सब्जेक्ट पहले आता है और हेल्पिंग वर्ब बाद में आती है, मतलब my name पहले आएगा और वॉज बाद में आएगा। यहाँ पे तो वॉज पहले लिखा हुआ है, my name बाद में लिखा हुआ है, तो ये भी चला गया। तो answer is what? Answer is option number D. She asked me, उसने मुझसे पूछा मेरा नाम क्या था। अगला question, try it everyone. The teacher said to the students, teacher ने स्टूडेंट्स को बोला, कोई इंपेरेटिव सेंटेंस तो है नहीं, वर्ब से तो स्टार्ट नहीं हो रहा, तो सेड टू किसमें चेंज होगा? टोल्ड में। टोल्ड में चेंज होगा तो ये वाला ऑप्शन चला गया। You second person है, किसके हिसाब से चेंज होगा? स्टूडेंट्स के हिसाब से। स्टूडेंट्स क्या है? थर्ड पर्सन, मतलब यू की जगह क्या आएगा? दे आएगा, तो ये ही भी चला गया। यू की जगह यू नहीं आएगा तो ये यू भी चला गया, यू की जगह क्या आएगा? They. The teacher told the students, teacher ने बच्चों को बताया कि वो अपना समय वेस्ट कर रहे थे, they were wasting their time. मुझे स्कोर्स जरूर बताना, 10 क्वेश्चंस के बाद में आप सभी लोग मुझे अपना स्कोर बताओगे क्या क्या स्कोर रहा। अगला question, he said to her do you know me, क्या तुम मुझे जानती हो? सिंपल प्रेजेंट है, सिंपल प्रेजेंट पास्ट में चेंज होगा, मतलब क्या आएगा? न्यू आ जाएगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो ये भी चला गया, ये भी चला गया।
क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो टोल्ड तो नहीं आ सकता, आस्क्ड आएगा, तो ये भी चला गया। तो answer is option number C. उसने उससे पूछा अगर वो उसे जानती थी तो। ये बहुत सारे बच्चों का गलत हो गया, क्यों? टोल्ड कैसे लगा दिया बेटा, क्वेश्चन है, क्वेश्चन में टोल्ड नहीं लगता। अगला, she says I will give you my new pen. Will किसमें चेंज होता है? नहीं होगा वुड में चेंज। यहाँ फंसाने के लिए क्वेश्चन दिया गया था, मैक्सिमम लोग फंस गए। रिपोर्टिंग वर्ब बेटा प्रेजेंट टेंस में है, रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में होती है तो विल चेंज नहीं होता, इसका टेंस चेंज नहीं होता। तो ये दोनों ऑप्शंस तो एलिमिनेट हो गए। चलो अब बाकी दोनों को देखते हैं। She says that I, I क्या है? फर्स्ट पर्सन है। फर्स्ट पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है? सब्जेक्ट के हिसाब से, मतलब शी के हिसाब से चेंज होगा। तो आई की जगह क्या आएगा? शी आएगा, तो आई नहीं आ सकता, ये भी एलिमिनेट हो गया। तो सही आंसर क्या है? She says that she will give me her new pen, option number C. अगला question, she said to her friend, said to किसमें चेंज होगा? आस्क्ड में। अच्छा, Indirect Speech जो होती है वो हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, तो कहने से हैड जो है सब्जेक्ट से पहले नहीं आ सकता। Indirect Speech हमेशा एक स्टेटमेंट होता है, मतलब पहले सब्जेक्ट आता है और फिर हेल्पिंग वर्ब आती है, तो हैड she नहीं हो सकता। चलो यहाँ पे simple past, sorry past continuous tense है। पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस किसमें चेंज होता है? पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस आपका पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में चेंज होता है। तो यहाँ पे क्या आएगा? Had plus been plus disturbing, क्योंकि जो पास्ट कॉन्टिन्यूअस होता है वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज होता है, तो she is disturbing भी कैंसिल हो गया। अब मुझे चेक करना है कि यू आएगा या शी आएगा, चेक करते हैं भाई। यू है, सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है? सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है। ऑब्जेक्ट क्या है? हर फ्रेंड, हर फ्रेंड मतलब लड़की, लड़की का मतलब शी, तो यू तो नहीं आ सकता, तो ये भी कैंसिल हो गया। तो she asked her friend why she had been disturbing her. Answer is option number A. Next, She said to you will you accompany me to the station. अब यहाँ पे ये पास्ट में था तो विल का क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा। सवाल पूछ रही है तो सेड टू का क्या हो जाएगा, आस्क्ड हो जाएगा। You second person है, सेकंड पर्सन सेकंड पर्सन के हिसाब से, ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, तो यू का यू ही रहेगा। मी फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है, सब्जेक्ट के हिसाब से। शी, तो शी की जगह क्या आ जाएगा, हर आ जाएगा। तो asked would you and her, तो यहाँ पे यू तो नहीं आ सकता। ये वुड हैव कैसे आ गया, हैव कहाँ से आ गया, ये भी एलिमिनेट हो गया। She asked you that तो नहीं लगाएँगे, क्वेश्चंस के केस में कनेक्टर that थोड़ी ना लगता है, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। तो answer is what, option number C. She asked you if you would accompany her to the station. उसने तुमसे पूछा अगर तुम उसे स्टेशन तक ले जाओगे तो। नेक्स्ट वन, समझ में आ रहा है सभी को? एक बार बेटा आंसर करके बता दो, यस या नो, समझ में आ रहा है ना? चले अगला question. Megha said to me I don't know. I don't know simple present है तो सिंपल पास्ट में हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, she didn't know. Will किसमें हो जाएगा, वुड में। इफ तो नहीं आएगा, स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट में कनेक्टर if तो नहीं लगता, कैंसिल हो गया। चलो अब बाकियों को चेक करते हैं। Will would में चेंज होगा, यहाँ पे विल का विल ही है, ये भी हट गया। अब ये आई क्या है, फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन किसके हिसाब से चेंज होता है, फर्स्ट सब्जेक्ट के हिसाब से, मतलब मेघा, मेघा लड़की है तो क्या आएगा, शी आएगा। मेघा लड़की है तो आई की जगह क्या करना पड़ेगा, शी। यहाँ तो आई लिखा हुआ है तो ये भी एलिमिनेट हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, मेघा टोल्ड मी, मेघा ने मुझे बताया कि उसे नहीं पता था कि वो क्या बोलेगा। Next question, she says to me, वो मुझसे कहती है, I bought a new purse yesterday, मैंने एक नया पर्स कल खरीदा था।
सबसे पहले तो ये प्रेजेंट में है तो टेंस तो चेंज नहीं होगा, बॉट का बॉट ही रहेगा, नो चेंज इन टेंस, तो टेंस चेंज नहीं होगा, तो ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी एलिमिनेट हो गया। अब ये जो यस्टरडे है ये किसमें चेंज होगा? द प्रीवियस डे में। अच्छा, इनमें से कोई भी नहीं है प्रीवियस डे, इसका मतलब इसका आंसर क्या है? None of these. What is the answer? None of these. क्यों? क्योंकि जो यस्टरडे होता है वो चेंज होता है द प्रीवियस डे में। इनमें से किसी में भी द प्रीवियस डे नहीं लिखा हुआ, इसमें लिखा हुआ था बट ये सही नहीं था। तो answer is what? Option number E, none of this. खा गए धोखा इतने सारे बच्चे। ना, इसमें लिखा हुआ था बट इसमें टेंस गलत चेंज था, इसलिए answer is option number E. Next question, she says to her father I have learnt my lessons. Tense तो चेंज नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे सेज लिखा हुआ है, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट का प्रेजेंट परफेक्ट ही रहेगा, तो ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। चलो अब इसको देखते हैं। She tells her father that she says to, says to तो टेल्स में चेंज होता है, यहाँ पे सेज टू का सेल्स टू ही लिखा हुआ है, तो ये भी हट गया। तो answer is option number A. वो अपने फादर को उसने बताया, बताती है कि उसने अपना लेसन सीख लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद आप लोग मुझे अपना स्कोर बताएंगे आउट ऑफ टेन क्या क्या स्कोर रहा। अब ये उल्टा हो गया, इनडायरेक्ट से Direct बनाना है। He told me, told me आ जाएगा सेड टू मी में, दैट की जगह चलो हट जाएगा। अब ये ही हैड बीन वर्किंग है, तो ये कौन सा टेंस है? Past perfect continuous. तो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में कौन सा चेंज होता था? जो पास्ट कॉन्टिन्यूअस है वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बनता था, जो पास्ट कॉन्टिन्यूअस था वो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस बनता था, अगली क्लास, पिछली क्लास में करा था। तो इसका मतलब वहां पे जो टेंस आएगा वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस आएगा। ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी eliminate. Answer is what? Option number C. He said to me, उसने मुझे बताया, I was working in this factory since 2009, मैं इस फैक्ट्री में 2009 से काम कर रहा हूँ। क्यों हुआ बेटा वॉज वर्किंग? क्योंकि ये पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस था। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस होता है जो पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज होता है। Scores everyone out of ten, क्या क्या स्कोर्स रहे सभी के? चलो I am very happy to see आप लोगों के स्कोर्स अच्छे रहे हैं। अब एक अलग पैटर्न करते हैं, ये वाले क्वेश्चंस तो करेंगे ही, अब आप मुझे पूरे पूरे बताओगे। पाँच क्वेश्चंस इस पैटर्न के करेंगे, फिर पाँच क्वेश्चंस एक नए पैटर्न के करेंगे। चलिए कन्वर्ट कीजिए इनको, तीन सेंटेंसेस हैं आपके सामने, Indirect speech में कन्वर्ट करना है। I said to him when I, तीनों को कर लो पहले, फिर तीनों के आंसर्स बताऊँगी मैं। I said to him when are you going to Amritsar, तुम अमृतसर कब जा रहे हो? तो क्या पूछेगा, I asked him when he was going to Amritsar. He said to me, will you post this letter for me? He asked me if I would post that letter for him. Who has taken my dictionary? My father said to us. My father asked us who took his dictionary. कुछ गड़बड़ हो गई इस सी वाले में। हाँ एक minute. Who has taken by my dictionary? Has taken होगा, had taken में। एक मिनट, एक मिनट, गड़बड़ करी है मैंने, या फिर।
एक बार के लिए ना सिक्सटीन्थ वाला छोड़ देते हैं। हाँ कुछ गड़बड़ है उसमें, क्यों गड़बड़ है मैं आपको समझा देती हूँ क्या मिस्टेक हो रही है। अगर मैं इसको ऐसे बनाती हूँ ना, my father asked us who had taken his dictionary, तो इसमें प्रॉब्लम ये हो गई कि ये जो Indirect Speech है ना, ये एक स्टेटमेंट नहीं बना। क्यों स्टेटमेंट नहीं बना? क्योंकि हेल्पिंग वर्ब से पहले सब्जेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे कुछ तो प्रॉब्लम है, इसको मैं आप लोगों को, आ, नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी कि इसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं। ये सही नहीं है क्योंकि Indirect Speech है और ये स्टेटमेंट नहीं है। स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है कि जो सब्जेक्ट होता है वो हेल्पिंग वर्ब से पहले आता है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, who had taken his dictionary, my father asked us by whom his dictionary, इसको थोड़ा सा चेंज कर सकते हैं, my father asked us where had been his dictionary taken. हाँ, तो इसका एग्जैक्ट Indirect Speech तो नहीं बन रहा, इसका Indirect Speech हमें थोड़ा सा चेंज करके बनाना पड़ेगा। अगर हमें इस Indirect Speech को एक स्टेटमेंट ही बनाना है तो क्या हो जाएगा, my father asked us where had his dictionary been taken. My father asked us, थोड़ा सा हमें इसे चेंज करना पड़ेगा, Direct इसका नहीं बन पा रहा Indirect Speech. Asked us where his dictionary had been taken. हम्म, इसको मैं वैसे आपको अगली क्लास में और एक बार चेक करके बता दूंगी कि क्या गड़बड़ हुई इसमें। चलो next set of 3 questions, do them.
The tourist said to the policeman, क्या बनेगा? The tourist asked the policeman how long it took to reach Shimla by bus. Second one, the detective said to the lady, what are you doing at this time yesterday? तो क्या हो जाएगा? The detective asked the lady what she had been doing at that time the previous day. He said to me, shall I open the window? He asked me if he should open the window. Scores everyone in these three. क्या क्या स्कोर्स रहे सभी के? अच्छा, इसको ठीक कर लेते हैं। ये जो सिक्सटीन्थ वाला था ना, हाँ, इसका आंसर मिल गया है। इसमें प्रॉब्लम ये हो रही थी कि Indirect Speech एक स्टेटमेंट नहीं था, इसलिए मैंने आपको बोला था कि ये वाला गलत है, अदरवाइज ये सही है। इसमें क्योंकि कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, इसलिए हम हेल्पिंग वर्ब से पहले सब्जेक्ट को नहीं लगा पा रहे हैं। तो ये अपने आप में यही वाला आंसर इसका सही है। The father asked us who had taken his dictionary, so this was correct of it. चलिए, ready for the next pattern now? अगले पैटर्न के लिए तैयार है? चलिए नेक्स्ट पैटर्न पे आते हैं। नेक्स्ट पैटर्न थोड़ा सा एक अलग तरह का पैटर्न है, मैं आपको दिखा देती हूँ। So next pattern is fill in the blanks. So अब हम इनडायरेक्ट और Direct Speech में अगला पैटर्न क्या करने वाले हैं, the next is fill in the blanks. तो अब हम फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे। रेडी एवरीवन? चलो फर्स्ट क्वेश्चन क्या आएगा?
My best friend at school, जो मेरा बेस्ट फ्रेंड था स्कूल में, बिकेम अ नर्स फर्स्ट, वो नर्स बना, फिर पैरामेडिक बना। He told me that his best, इसका Indirect क्या बनाया, he told me that his best friend at school, क्या लिखा हुआ है, became, simple past. Simple past किसमें चेंज होगा, पास्ट परफेक्ट में, तो क्या आएगा, had become. Answer is what, option number B. Became किसमें चेंज होगा, हैड बिकम में। सिंपल पास्ट पास्ट परफेक्ट में चेंज होता है। अगला question, I had lived in 4 countries by the age of 30. She said that she, उसने क्या बोला, अभी हैड लिव्ड है, पास्ट परफेक्ट है, पास्ट परफेक्ट तो चेंज ही नहीं होता, पास्ट परफेक्ट तो वैसा का वैसा ही रहता है, तो क्या होगा, she had lived. Past perfect और पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस चेंज नहीं होते। Next question, I commute 45 minutes to work. Simple present tense है, सिंपल प्रेजेंट किसमें चेंज होता है, सिंपल पास्ट में, तो क्या हो गया, she told me that she commuted, कि वो काम के लिए कितना ट्रैवल करती थी, 45 मिनट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम होप कर रहे थे कि हमारी शादी जून में हो जाएगी। She told me that they dash, past continuous है बेटा, पास्ट कॉन्टिन्यूअस किसमें चेंज होता है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, इसका मतलब हैड बीन होपिंग, वो ऐसा ही उम्मीद लगा के बैठे हुए थे कि उनकी शादी जून में हो जाएगी, बट उनकी शादी कब हुई, सितंबर में हुई। लास्ट क्वेश्चन, आखिरी सवाल, hi Raj, I am just leaving, मैं बस जा रहा हूँ। कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस। किसमें चेंज होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट कॉन्टिन्यूअस में, मतलब he was just leaving. Scores out of 5 सभी लोगों के in fill in the blanks, क्या क्या स्कोर्स रहे सभी के आउट ऑफ 5। सो आई होप आप सभी लोगों को कंप्लीट समझ में आया होगा नरेशन टॉपिक। किसी को भी नरेशन में कोई भी डाउट यहाँ तक?
क्वेश्चंस देती हूँ जो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताते हो, और जो बच्चे सही आंसर देते हैं उस होमवर्क के क्वेश्चंस का, उनको कुछ प्राइजेस भी मिलते हैं। तो आज का जो होमवर्क का क्वेश्चन है वो ये है, आप इसको देख सकते हैं। So this is the homework question for all of you. तो आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में बताएंगे। साथ के साथ मुझे ये भी बताएंगे कि नरेशन टॉपिक आपको समझ में आया या नहीं आया, कितना समझ में आया, क्वेश्चंस बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हुई है या नहीं हुई है। सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में साथ के साथ ये चीज़ भी बताएंगे। अभी मैं लास्ट में जिन बच्चों ने सही आंसर दिया था उन विनर्स का नाम भी अनाउंस करूंगी। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, ये मेरी ग्रामर की बुक है, तो जो बच्चे ग्रामर की समरी चाहते हैं, थाउजेंड एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस भी हैं इस बुक में, जो हमने सारे कॉन्सेप्ट्स के क्लब करके इस बुक में डाले हुए हैं। तो जो स्टूडेंट्स एरर डिटेक्शन में जिनको प्रॉब्लम हो रही है या जिनको बुक की पूरी ग्रामर की समरी चाहिए, वो स्टूडेंट्स इस बुक को ले सकते हैं फ्लिपकार्ट या अमेजॉन से। डिस्क्रिप्टिव की भी बुक आती है, मेरी प्रैक्टिस बुक भी आती है और वोकैबुलरी की बुक भी आती है। जो बच्चे मुझसे स्पोकन इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं वो NIMISHA BANSAL एप्लीकेशन पे जाके इस कोर्स को ले सकते हैं। इस कोर्स की फीस ये है, इसमें वीक में दो जूम सेशंस भी होते हैं। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो आप हमें इन नंबर्स पे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हो। Double nine five three five nine two eight double zero है।